Hey my Capricorn friends, हम चेक कर रहे हैं December 2023 आप लोगों के लिए कैसा रहेगा। रीडिंग थोड़ी सी लेट हो गई है, so sorry for this. And अगर आप अपने आप को सन, मून, वीनस, राइजिंग किसी भी तरीके से Capricorn से कनेक्टेड फील करते हैं तो ये रीडिंग आप लोगों के लिए हेल्पफुल हो सकती है। हम ये भी चेक करेंगे इस मंथ में क्या ब्लॉकेज हो सकती है एंड आप उसे कैसे रिमूव कर सकते हैं। तो हम चेक कर रहे हैं makar rashi वालों के लिए ये मंथ कैसा रहने वाला है। रिश्तों को लेकर थोड़ी सी कंफ्यूजन बनी रह सकती है। यस, हो सकता है किसी के पास मल्टीपल ऑप्शंस हों या हो सकता है कि मल्टीपल लोग you know आपको कुछ ना कुछ कह रहे हों एंड आपको लग रहा हो कि किसकी बात सही है, किसकी बात पर मुझे यकीन करना चाहिए। वैसे चांसेस काफ़ी स्ट्रॉन्ग आ रहे हैं। आप में से कुछ लोग शादी को लेकर या अपनी लव लाइफ को लेकर काफ़ी डिस्टर्ब हैं। इन सब चीज़ों के चांसेस काफ़ी स्ट्रॉन्ग हैं। ऐसा लग रहा है कि आप में से कुछ लोग ना मतलब कोई कार्मिक साइकिल से बाहर निकलकर आगे अपनी लाइफ को स्पिरिचुअलिटी का सहारा लेकर इम्प्रूव करते हुए दिखाई देते हैं। डेविल एनर्जी है। ऐसा लग रहा है कि आपके आसपास बहुत सारे टॉक्सिक लोग हो सकते हैं, टॉक्सिक रिश्ते हो सकते हैं या कुछ एडिक्शंस हो सकते हैं जिसको रिमूव करके आप अपनी लाइफ को ब्यूटीफुल बनाना चाहते हैं। ऐसा भी लग रहा है कि कुछ लोगों का अनहेल्दी लाइफस्टाइल है जिसकी वजह से वो बहुत डिस्टर्ब हैं और इस मंथ में वो चाहेंगे कि उस लाइफस्टाइल को चेंज करें and you know natural things को अपने अंदर लेकर इनटेक करके और अपनी लाइफ को ब्यूटीफुल वे से और हेल्दी वे से जीना स्टार्ट करें। वैसी वाइब्रेशंस काफ़ी लोगों के लिए आ रही हैं। कुछ लोग किसी टॉक्सिक रिलेशनशिप से डील कर रहे हैं तो हो सकता है कि वो उससे बाहर निकलने की हिम्मत दिखा पाएँ। कोई रफ साइकिल आप लोगों की लाइफ में ऑलमोस्ट ख़त्म होने वाला है एंड वहीं आप में से कुछ लोग किसी के धोखे को लेकर, किसी की चीटिंग को लेकर थोड़ा सा डिस्टर्ब और परेशान होते हुए भी दिखाई देते हैं। एनर्जीज फ्रेंड्स थोड़ी सी हैवी तो हैं, ऐसा लग रहा है मल्टीपल कंफ्यूजन है, अ, कोई रफ साइकिल है, बट यहाँ पर एक गुड न्यूज़ ये है कि डिवाइन आपके साथ है, यूनिवर्स आपके साथ है। इंसान you know दुख के टाइम आपका साथ छोड़ सकते हैं बट यूनिवर्स आपका साथ कभी नहीं छोड़ता बिकॉज आप बाय हार्ट बहुत ही काइंड हार्टेड पर्सन हैं। ऐसा लग रहा है कि कोई रफ साइकिल आप लोगों की लाइफ से ख़त्म होने वाला है। दैट मीन्स जो भी मुश्किल फेस चल रहा है, जो कि बहुत टाइम से आपको परेशान कर रहा है, December के मंथ में वो फेस ओवर हो जाएगा। न्यू बिगनिंग होगी, हेल्दी लाइफस्टाइल होगा, एडिक्शंस, एंजाइटी, टॉक्सिसिटी, इन सबसे आप लोग बाहर निकल रहे हो एंड अपनी लाइफ में आगे बढ़ रहे हो। एंड guidance अगर मैं निकालूं तो guidance क्या यहाँ पर तो मैसेज है कि जो स्ट्रेंथ, जो पावर आप लोगों में अभी तक नहीं आ रही थी अपने लिए स्टैंड लेने की, अपने बारे में सोचने की, सेल्फ लव करने की, मूव ऑन करने की वो पावर, वो स्ट्रेंथ December के मंथ में डिवाइन के गिफ्ट से आपके अंदर आती हुई दिखाई देती है। It's so nice, congratulations and may God bless you. ऐसा लग रहा है लव एंड relationship के हिसाब से ओल्ड साइकिल ख़त्म हो सकते हैं, कोई हेल्दी साइकिल शुरू होने की संभावना काफ़ी स्ट्रॉन्ग है। हेल्थ के हिसाब से थोड़ा सा स्ट्रेस रह सकता है और थोड़ा सा घुटन भी आपको हो सकती है, but still meditation and contemplation आपको इन सबसे बाहर निकालने में हेल्प करेगी, राइट। फाइनेंसेस के हिसाब से मैं देखूँ तो फाइनेंसेस जैसे आपके चल रहे हैं वैसे ही चलेंगे, लेकिन अगर आप बहुत ज़्यादा फोकस्ड हैं फाइनेंसेस पर और चाह रहे हैं कि आपके फाइनेंसेस इम्प्रूव हों, तो हो सकता है कि आप एक से ज़्यादा कामों में इन्वॉल्व हो जाएं, सो that आपको फाइनेंशियली you know लगे कि उससे प्रॉफिट ज़्यादा हो सकता है। लेकिन उससे भी क्या होगा कि आपका स्ट्रेस लेवल बढ़ेगा, आप हार्डवर्क ज़्यादा करोगे, ज़्यादा थकोगे, ज़्यादा एंग्शियस होगे, ज़्यादा परेशान होगे। तो एक से ज़्यादा काम करने में कोई बुराई नहीं है, लेकिन उतना ही करो जितना आप हैंडल कर पाओ। तो ये थी फ्रेंड्स ओवरऑल आपकी energies. Thank you so much for watching. Have a lovely day, take care.